नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन बंसल, वास्तु कंसल्टेंट। हमारी जो सीरीज चल रही है Plot चयन से लेकर plotshudhi तक, plotshudhi से लेकर गृह निर्माण तक और गृह निर्माण से लेकर गृहप्रवेश तक, वास्तुशास्त्र के अनुसार आप अपना घर बनाने जा रहे हैं तो आप मेरी इस सीरीज़ को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि मैंने बहुत सारी वीडियो पहले भी बनाई है और आने वाले समय में मेरी और भी बहुत सारी वीडियो आ रही है। आप मेरी उन सभी वीडियो को देखकर अपने घर को वास्तुशास्त्र के अनुसार बना सकते हैं। सबसे पहले तो घर को बनाने के लिए मैप डिज़ाइन किया जाता है और जब मैप डिज़ाइन हो जाता है, एज पर वास्तु डिज़ाइन हो जाता है, तो उसके बाद घर के अंदर कंस्ट्रक्शन किस प्रकार से करनी चाहिए और क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए, मैंने अपनी सीरीज़ के अंदर ये सारी बातें डिटेल से बताई है। जो मेरा अपना इस फील्ड के अंदर 24 सालों का अनुभव है, वो अनुभव मैंने आप लोगों के साथ वीडियो के माध्यम से साझा किया है। आप मेरी सभी वीडियो को ध्यान से देखें, सुनें, समझें और विचार करें। आपको लगता है कि bansal जी द्वारा दी गई जानकारी बिल्कुल सही है तो आप अपने घर को वास्तुशास्त्र के अनुसार बना सकते हैं, क्योंकि घर ना तो बार-बार बनाए जाते हैं और ना ही उनके अंदर तोड़फोड़ की जाती है। जब आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं और आपके दिमाग में एक बात आती है कि मुझे अपना घर वास्तुशास्त्र के अनुसार बनाना है, तो आप अपने मैप को वास्तुशास्त्र के अनुसार डिज़ाइन करें। उसके बाद आप अपने घर को वास्तुशास्त्र के नियमों के अनुसार बनाएंगे और छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखकर बनाएंगे तो आपका घर वास्तुशास्त्र के अनुसार जरूर बनेगा। आपके घर के अंदर खुशहाली जरूर रहेगी, क्योंकि घर बना रहे हैं तो घर के अंदर पंच तत्वों का स्थान उनके अपने सही दिशा में दे देते हैं तो उस घर के अंदर हमेशा ही अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। जिस प्रकार अपने घर की नींव को सही करेंगे तो घर के अंदर खुशहाली जरूर आएगी। नींव कैसे सही होगी? जब हम पंच तत्वों को उनका अपना अपना सही स्थान दे देते हैं। आज मैं आपको बताना चाहूँगा स्टोर के बारे में। वास्तुशास्त्र के अनुसार स्टोर किस दिशा में बनाना चाहिए और क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए। वास्तुशास्त्र के अनुसार स्टोर की दिशा सबसे अच्छी जो दिशा मानी जाती है वो मानी जाती है south west zone. South west zone में जब हम स्टोर बनाते हैं और यहाँ पर हम अपनी अलमारी रखते हैं। अलमारी का मतलब क्या है? स्टोर के अंदर हमने अपनी सेफ रखना, अपने घर का पैसा संग्रह करना, इकट्ठा करना। और साउथ वेस्ट जोन में जो भी सामान रख दिया जाता है और सही प्रकार से रख दिया जाता है वो हमेशा ही प्लस होता है।
आपने साउथ वेस्ट जोन में अपने घर की सेफ रखनी है, तिजोरी रखनी है, अलमारी रखनी है और उसके अंदर आपने अपने जो आप काम करते हैं, जिससे आप पैसा कमा कर लेके आते हैं, वो पैसा आप अपनी अलमारी में रखेंगे तो उस पैसे का इस्तेमाल बिल्कुल सही होगा। कभी भी गलत जगह पैसा आपका इस्तेमाल नहीं होगा। आपके घर के अंदर पैसा आएगा भी और उसका ठहराव भी होगा और सही जगह इस्तेमाल भी होगा। स्टोर बनाते समय आपको किन किन खास बातों का ध्यान रखना चाहिए जब साउथ वेस्ट के भाग में स्टोर बनाए। सबसे पहले तो स्टोर का फर्श का लेवल पूरे घर के फर्श के लेवल से ऊंचा होना चाहिए। सेकंड, स्टोर के अंदर जो दरवाज़ा लगाना है स्टोर के नॉर्थ ईस्ट में ईस्ट वॉल पर या नॉर्थ वॉल पर ही लगाना चाहिए। क्या स्टोर के अंदर जो दरवाज़ा लगाना है स्टोर के नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर में ईस्ट वॉल पर या नॉर्थ वॉल पर ही लगाना चाहिए, वो हमेशा ही फ़ायदा देता है। क्यों लगाना चाहिए? यदि हम स्टोर का दरवाज़ा नॉर्थ ईस्ट में ईस्ट वॉल पर लगाते हैं तो हमें साउथ की दीवार और वेस्ट की दीवार दोनों मिल जाती है। और ऐसे ही हम दरवाज़ा नॉर्थ वॉल पर लगाते हैं नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर में तो भी हमें वेस्ट की दीवार और साउथ की दीवार स्टोरेज के लिए मिल जाती है। यदि हम स्टोर के अंदर दरवाज़ा ईस्ट वॉल पर साउथ ईस्ट कॉर्नर में लगाते हैं तो इससे हमारा साउथ का भाग सारा खाली हो जाता है, वेस्ट की दीवार मिलती है, नॉर्थ की दीवार मिलती है। और ऐसे ही नॉर्थ में नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर पे दरवाज़ा लगाते हैं तो उसमें हमें साउथ की दीवार और ईस्ट की दीवार स्टोरेज के लिए मिलती है, जो कि एज पर वास्तु कई चीज़ें गलत हो जाती है। तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि स्टोर का जो दरवाज़ा है, जो डोर है, वो नॉर्थ ईस्ट में ईस्ट वॉल पर या नॉर्थ वॉल पर ही लगाएं और फ्लोर लेवल ऊंचा करें। स्टोर के अंदर हमेशा ही क्रीम कलर होना चाहिए और ध्यान रखें जहां आप पैसा रखते हैं वहां पर जूते चप्पल नहीं होने चाहिए। यानी जो आप स्टोर साउथ वेस्ट में बना रहे हैं वहाँ पर सिर्फ आपके कैश के लिए स्टोरेज होनी चाहिए। इसके अलावा हम स्टोर कहाँ बना सकते हैं? सबसे बेस्ट ऑप्शन है साउथ वेस्ट जोन। फिर उसके बाद ऑप्शन आती है कि हर व्यक्ति अपने अपने रूम के साथ एक हल्की सी स्टोर बना लेता है, उसको ड्रेसिंग एरिया कह देते हैं या स्टोर कह देते हैं। तो हमेशा ध्यान रखना चाहिए आप जो भी अपना बेडरूम बनाएं, बेडरूम के साउथ जोन में या वेस्ट जोन में ही वो स्टोर बनना चाहिए। ये दोनों दिशाएं ही या तो साउथ जोन में या वेस्ट जोन में स्टोर बनाते हैं तो वो हमेशा ही फ़ायदेमंद रहता है। और उसमें भी हमेशा ध्यान रखना चाहिए जो स्टोरेज के लिए अलमारी लगानी है वो वेस्ट वॉल पर या साउथ वॉल पर ही लगनी चाहिए। आज मैंने आपको बताया है वास्तुशास्त्र के अनुसार अपने घर के अंदर स्टोर रूम कहाँ बनाना चाहिए, कौन सी दिशा स्टोर रूम के लिए अच्छी होती है उसके बारे में बताया और साथ में क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए उसके बारे में बताया है। क्योंकि मैं हमेशा ही आपको वास्तुशास्त्र के साथ-साथ अपने अनुभव की जानकारी देता रहता हूं और मेरी कोशिश रहती है कि आपको अपनी हर एक वीडियो में अपने अनुभव की ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी दूँ।
आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं तो स्टोर बनाते समय इन खास बातों का ज़रूर ध्यान रखें। आप अपनी किसी भी साइट के प्रति हमसे ऑनलाइन सलाह लेना चाहते हैं तो ऑनलाइन सलाह भी ले सकते हैं और आप अपनी किसी भी साइट का मैप बनवाना चाहते हैं तो हमारे यहाँ से वास्तुशास्त्र के अनुसार मैप भी बनवा सकते हैं। और आप हमें अपने यहाँ साइट विजिट के लिए इनवाइट करना चाहते हैं तो साइट विजिट के लिए भी इनवाइट कर सकते हैं। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक भी करें और मेरी इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के फेसबुक ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली जितनी भी नई वीडियो है उनकी नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर लगभग सवा तीन सौ प्लस वीडियो अपलोड की हुई है, आप मेरी वो सभी वीडियो भी देख सकते हैं। आप सभी अपना कीमती समय निकाल कर मेरी वीडियो देखते हैं, उसके लिए मैं आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।